विद्यार्थियों, गुड मॉर्निंग। आज हम Micro Economics में पैमाने के प्रतिफलों के अंतर्गत ह्रासमान प्रतिफल या घटते प्रतिफल की बात करेंगे। इससे पूर्व के वीडियो में हमने पैमाने के समान प्रतिफल, कांस्टेंट रिटर्न टू स्केल और इंक्रीजिंग रिटर्न टू स्केल यानी वर्धमान प्रतिफल की बात कही थी। आज हम घटते प्रतिफल के अंतर्गत आपको ये बताना चाहते हैं कि यदि हम उत्पादन के साधनों को समान अनुपात से बढ़ाते हैं और उत्पादन उस अनुपात से नहीं बढ़ता है, उससे कम अनुपात में बढ़ता है, तो ऐसी स्थिति में हम पैमाने के घटते प्रतिफल कहते हैं। उदाहरण के तौर पर यदि हमने साधनों को 100% बढ़ाया और यदि उत्पादन 90% या 80% ही बढ़ा, तो यह उदाहरण हम पैमाने के घटते प्रतिफल के अंतर्गत ले सकते हैं। इसे हम एक टेबल की सहायता से जो आपको स्पष्ट करते हैं, फिर हम आपको लागत वक्रों की सहायता से भी बताने का प्रयास करेंगे कि जब उत्पत्ति का ह्रासमान प्रतिफल कार्यशील होता है तो लागत वक्रों की स्थिति क्या होती है, और इसे समुत्पत्ति वक्रों की सहायता से भी स्पष्ट करने का प्रयास करेंगे। तो हम एक इस टेबल को देखते हैं कि किस प्रकार उत्पादन का घटता प्रतिफल कार्यशील होता है। तो घटता प्रतिफल, इसमें हम स्थिति लेते हैं, स्थितियाँ फिर लेते हैं लेबर प्लस कैपिटल और उत्पत्ति की मात्रा, उसके बाद में श्रम और पूंजी की, श्रम प्लस पूंजी में पिछली स्थिति की तुलना में प्रतिशत वृद्धि कितनी हुई और उत्पत्ति में पिछली स्थिति की तुलना में कितना परिवर्तन हुआ, कितनी वृद्धि या कमी हुई। तो स्टेज फर्स्ट, हमने एक लेबर एक कैपिटल लगाया, उत्पत्ति की मात्रा एक हुई और इस प्रकार हम देखते हैं कोई चेंज नहीं। सेकंड सिचुएशन के अंतर्गत हमने उत्पादन को, साधनों को दुगना किया तो उत्पत्ति की मात्रा एक से बढ़कर तीन हुई। इस प्रकार 100% परिवर्तन हुआ साधनों में, और उत्पत्ति में है वह आप देखते हैं कि 500% का परिवर्तन दिखाई दिया। फिर हम तीसरी स्थिति में लेते हैं, जब साधन हमने दुगना कर दिया, दो लेबर की जगह चार लेबर ले लिए, दो कैपिटल की जगह चार कैपिटल लगा दिया, तो प्रोडक्शन तीन से बढ़कर के चार हुआ उत्पत्ति की मात्रा। और इधर भी हम देख रहे हैं कि पिछली की तुलना में श्रम और पूंजी की इकाइयाँ 100% बढ़ी, लेकिन प्रोडक्शन जो है वह thirty three point थ्री परसेंट ही बढ़ा। यानी साधनों में तो उतनी ही वृद्धि हुई, लेकिन आप देखिए प्रोडक्शन घट रहा है। और चौथी सिचुएशन के अंतर्गत हमने छः पूंजी छः श्रमिक लगाए, उत्पत्ति की मात्रा चार पॉइंट पिचहत्तर और साधनों में फिफ्टी परसेंट वृद्धि हुई, लेकिन यहाँ हम देख रहे हैं उत्पादन पिछले की तुलना में अट्ठारह पॉइंट पिचहत्तर प्रतिशत ही बढ़ा। तो यहाँ आप देखते हैं कि स्थिति दो में इनपुट में सौ प्रतिशत की वृद्धि होती है, जबकि उत्पत्ति पचास परसेंट बढ़ती है। तो ये पैमाने के ह्रासमान प्रतिफल की दशा को दर्शाता है। स्थिति तीसरी के अंतर्गत हम देखते हैं कि इनपुट हंड्रेड परसेंट बढ़ने पर भी उत्पत्ति में थर्टी थ्री परसेंट ही वृद्धि हुई और स्थिति चार बताती है कि इनपुट को पचास परसेंट बढ़ाया, लेकिन प्रोडक्शन में है वह अट्ठारह पॉइंट पिचहत्तर परसेंट की वृद्धि हुई। तो इस प्रकार जिस अनुपात में साधनों को बढ़ाया जाता है उस अनुपात में प्रोडक्शन नहीं बढ़ता है। अब हम अगर लागत वक्रों की लागतों की स्थिति के आधार पर देखें तो ऐसी स्थिति में जब उत्पादन घटता है साधनों को बढ़ाने के बाद तो लागतें निश्चित रूप से बढ़ेगी। तो हम इसे भी स्थिति के आधार पर देख सकते हैं। अलग अलग स्थितियों में लेबर प्लस कैपिटल कितना लगा, फिर प्रोडक्शन कितना हुआ, एलटीसी क्या है, एलएसी जो है हमारी यानी टीसी बटा क्यू, और फिर एलएमसी की स्थिति क्या हो रही है। स्टेज फर्स्ट में एक प्लस एक लेबर कैपिटल, प्रोडक्शन दो, टोटल कॉस्ट दो, एवरेज कॉस्ट एक और मार्जिनल कॉस्ट भी एक। फिर स्थिति सेकंड में हम देख रहे हैं साधनों को दुगना किया, प्रोडक्शन तीन हुआ, टोटल कॉस्ट चार के बराबर हो गई, एवरेज कॉस्ट एक पॉइंट तैंतीस और ये मार्जिनल कॉस्ट दो। मार्जिनल कॉस्ट जो होती है वो change in total cost divided by change in Q को दर्शाती है। तीसरी स्थिति में आप देखेंगे उत्पादन को हमने बढ़ाकर फोर प्लस फोर किया, साधनों को उत्पादन चार इकाई हुआ, टोटल कॉस्ट आठ हो गई, एवरेज कॉस्ट जो है टोटल बटा क्यू का भाग देते हैं तो दो के बराबर हुई और मार्जिनल कॉस्ट हुई चार, टोटल में जो चेंज देख रहे हैं। इसी प्रकार चौथी सिचुएशन में आप देख रहे हैं कि हमने सिक्स प्लस सिक्स लगाया तो चार पॉइंट पिचहत्तर, बारह, दो पॉइंट तिरपन और पाँच पॉइंट तैंतीस। तो इस प्रकार आप देख रहे हैं निरंतर टोटल कॉस्ट भी बढ़ रही है, एवरेज कॉस्ट भी बढ़ रही है। तो जो ये स्थिति होती है प्रतिफल के आसमान प्रतिफल की स्थिति में तो लागतें हैं वह प्रति इकाई उत्पादन कम होने के कारण घटती है। यदि आप इसको ड्रॉ करेंगे तो आपका एलएमसी वक्र भी बढ़ता हुआ होगा ऊपर की तरफ और एलएसी वक्र भी ऊपर की तरफ बढ़ता हुआ होगा, लेकिन ये एल ए सी से एल एम सी वक्र है वह ऊपर की तरफ होगा। यहाँ आप लागतें ले सकते हैं या उत्पत्ति की मात्रा ले सकते हैं। जैसे जैसे हम उत्पत्ति की मात्रा बढ़ाते हैं एक्स एक्सिस पर एक दो तीन चार, वैसे वैसे एवरेज कॉस्ट और मार्जिनल कॉस्ट दोनों में वृद्धि होती है। तो आपने ये देखा कि किस प्रकार हमने साधनों को बढ़ा पर उत्पादन में होने वाले प्रतिशत परिवर्तन को देखा, एवरेज कॉस्ट भी बढ़ रही है। और यदि हम समोत्पत्ति वक्रों की सहायता से भी यदि इसकी व्याख्या करें तो यह होगा कि समोत्पत्ति वक्रों के बीच की दूरियाँ हैं वह उत्तरोत्तर बढ़ती जाएगी। इसका मतलब है उतना ही उत्पादन करने के लिए हमें और अधिक साधनों की मात्रा चाहिए। तो इसका मतलब यह है कि ज़्यादा साधन मिल करके कम उत्पादन करे तो वह उत्पत्ति का ह्रासमान प्रतिफल दर्शाता है। जैसे ये जो ये है रेखा expansion path A B C D, इसमें आप देखिए ए से बी के बीच की दूरी कम है, बी से सी के बीच बीच में दूरी अधिक और सी से डी के बीच की दूरी और भी अधिक। इसमें आप उत्पादन मात्रा दस, सत्रह, पच्चीस और पैंतीस हम देख रहे हैं कि हमें और अधिक जो है वह साधनों को लगाना पड़ रहा है उतना ही उत्पादन करने के लिए। आप इसको बराबर भी ले सकते हैं दस, बीस, तीस और चालीस, यानी यदि उत्पादन उतना ही हो रहा है लेकिन हमें उतने उत्पादन करने के लिए पहले की तुलना में, जैसे पहला दस का उत्पादन करना पड़ता था एल वन के वन लगाना पड़ा, फिर अगले दस के लिए एल टू के टू लगाना पड़ा। लेकिन आप देखिए सी बिंदु के लिए अधिक एल प्रोडक्शन तो दस ही का ही बढ़ रहा है, अधिक एल और अधिक के की ज़रूरत होती है, और डी पर जाने के लिए और अधिक मात्रा हमें लेबर और पूंजी की चाहिए। तो इस प्रकार आप देख सकते हैं कि समोत्पत्ति वक्रों की सहायता से हमने ये देखा कि समोत्पत्ति वक्रों के बीच की दूरियाँ बढ़ती जा रही है। इसका मतलब यह हुआ कि उतना ही उत्पादन करने के लिए अधिक साधनों की आवश्यकता पड़ती है। तो यह आपको हमने समोत्पत्ति वक्रों की द्वारा और तालिका के द्वारा भी बताने का प्रयास किया कि किस तरह से ये जो है वह उत्पत्ति ह्रास नियम क्रियाशील होता है। अब ये बताया कि ऐसा हासिल मान जो प्रतिफल है ये क्यों होता है। इसके लिए आपको जो ध्यान देने की बात है कि पैमाने के ह्रासमान या घटते हुए प्रतिफल बड़े उपक्रम में प्रबंध की कठिनाइयों से उत्पन्न होता है। अगर जो इंटरप्रेन्योर्स है, जो उपक्रम है, जो यूनिट है वो बहुत बड़ी होती है तो उसके मैनेजमेंट संबंधी प्रॉब्लम के कारण ये सामने दिखाई देती है। उपक्रम जितना बड़ा होता जाता है उतनी ही उसकी प्रशासनिक समस्याएँ बढ़ती जाती है और केंद्रीय निर्णय लेने में विलंब होता है, उसको लागू करने में भी कठिनाई होती है और एक बड़े संगठन के लिए अपनी नीतियों को कई बार बदलना सुगम नहीं होता है, जिससे यह एक बेलोच किस्म का संगठन हो जाता है। अतः एक सीमा के बाद पैमाने की अमितव्ययताएँ या गैर किफ़ायतें मिलने से घटते हुए प्रतिफल मिलने लगते हैं। यानी उपक्रम का आकार बढ़ जाता है तो एक सीमा के बाद में जो है वह हमें जो है वो पैमाने की वह अमितव्ययताएँ या गैर किफ़ायतें मिलने लगती है और जिसके कारण ही साधनों को बढ़ाने के बावजूद भी उतना उत्पादन नहीं बढ़ता है, उत्पादन में बढ़ने की है वह गति कम रहती है। तो इस प्रकार हम ये देखते हैं कि उनके जो प्रबंध संबंधी परेशानियाँ आती है। इसके अलावा आंतरिक अमितव्ययताएँ प्रबंध की कठिनाइयों से उत्पन्न होती है, जबकि बाह्य अमितव्ययताएँ प्राय उद्योग का विकास होने पर दक्ष श्रमिकों की मजदूरी के बढ़ाए जाने के कारण पैदा होती है। इन दोनों कारणों से लागतें बढ़ने लगती है। एक बड़े संगठन की उपयुक्त कठिनाइयों को दूर करने के लिए विकेंद्रीकरण का हल सुझाव गया है, लेकिन ऐसा करने पर पैमाने की किफ़ायतों का परित्याग करना होगा और बड़ी मात्रा में खरीद और विज्ञापन आदि का लाभ भी मिल सकता है। तो इस प्रकार हमें आप हमने बताया कि यह क्यों हास्यमान प्रतिफल लागू होता है। धन्यवाद विद्यार्थियों, आप इसे समझने का प्रयास करें। अगर किसी तरह की समस्या हो तो वापस संपर्क करें। Thank you.